नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करते हैं भारत के कुछ महत्वपूर्ण बंदरगाहों के बारे में, जिसमें फर्स्ट नंबर पे हमारा मुंबई बंदरगाह। मुंबई बंदरगाह अरब सागर में स्थित महाराष्ट्र राज्य में। तो मुंबई बंदरगाह कौन से राज्य में है? महाराष्ट्र राज्य में। नेक्स्ट है हमारा पारादीप बंदरगाह। पारादीप बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित उड़ीसा राज्य में है। तो पारादीप बंदरगाह कौन से राज्य में है? बंगाल की खाड़ी में स्थित उड़ीसा राज्य में। नेक्स्ट है हमारा चेन्नई बंदरगाह। चेन्नई बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित तमिलनाडु राज्य में है। कौन से राज्य में है? तमिलनाडु। उसके बाद है हमारा विशाखापट्टनम बंदरगाह। विशाखापट्टनम बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित आंध्र प्रदेश राज्य में है। तो विशाखापट्टनम बंदरगाह कौन से राज्य में है? आंध्र प्रदेश राज्य में। नेक्स्ट है हमारा कांडला बंदरगाह। यह बंदरगाह कच्छ की खाड़ी में स्थित गुजरात राज्य में। कौन से राज्य में है? गुजरात राज्य में। नेक्स्ट है हमारा मुर्मू गांव बंदरगाह। यह बंदरगाह अरब सागर में स्थित गोवा राज्य में है। उसके बाद है हमारा न्हावा शेवा बंदरगाह या जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। यह बंदरगाह अरब सागर में स्थित महाराष्ट्र राज्य में है। नेक्स्ट है हमारा कोचिन बंदरगाह। यह बंदरगाह अरब सागर में स्थित केरल राज्य में है। तो कौन से राज्य में है? केरल राज्य में। इसके बाद है हमारा एन्नोर बंदरगाह। एन्नोर बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित तमिलनाडु राज्य में है। नेक्स्ट है हमारा हल्दिया बंदरगाह। हल्दिया बंदरगाह कोलकाता में हुगली नदी पर स्थित पश्चिम बंगाल राज्य में है। कौन से में? पश्चिम बंगाल। इसके बाद है हमारा तूतीकोरिन बंदरगाह। यह बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसके बाद है हमारा न्यू मंगलोर बंदरगाह। यह बंदरगाह अरब सागर में स्थित कर्नाटक राज्य में है। ये कुछ महत्वपूर्ण बंदरगाह हैं जो एग्जाम में अधिकतर आते हैं। एक बार हम फिर से इन बंदरगाहों के नाम और पहले इनके राज्यों के नाम में रिवाइज करेंगे। तो फर्स्ट है हमारा मुंबई बंदरगाह, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है हमारा पारादीप बंदरगाह, या उड़ीसा राज्य में स्थित है। इसके बाद है हमारा चेन्नई बंदरगाह, यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। फिर विशाखापट्टनम बंदरगाह, यह आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। कांडला बंदरगाह, यह गुजरात राज्य में स्थित है। मुरमुरगांव बंदरगाह, यह गोवा राज्य में स्थित है। न्हावा सेवा बंदरगाह या जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, यह महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। कोचिन बंदरगाह केरल राज्य में स्थित है। एन्नोर बंदरगाह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। हल्दिया बंदरगाह पश्चिम बंगाल में स्थित है।
तूतीकोरिन बंदरगाह यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। न्यू मंगोल बंदरगाह यह कर्नाटक में स्थित है। तो न्यू मंगलोर बंदरगाह कहाँ स्थित है? कर्नाटक में।